दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं Noun को डिस्कस करने वाली हूँ, जो कि ग्रामर का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और इसको सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है अगर हम लोग इंग्लिश लैंग्वेज को बहुत ही अच्छी तरह से जानना चाहें तो। So let's start. जब भी हम लोग कन्वर्सेशन करते हैं या बात करते हैं उस समय हम लोग बहुत सारे वर्ड्स यूज़ करते हैं और उन सब में से बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं जो किसी पर्सन का नाम या प्लेस का नाम या एनिमल का नाम या फिर किसी थिंग या वस्तु का नाम होता है। तो इन सभी वर्ड्स को ही हम लोग Noun कहते हैं। मतलब कि कोई भी वस्तु या व्यक्ति या स्थान के नाम को ही हम लोग Noun कह देते हैं। Noun एक तरह का वर्ड होता है जो यूज़ किया जा सकता है किसी भी पर्सन के नाम के तरह या प्लेस के नाम की तरह या थिंग के नाम की तरह। इन अदर वर्ड्स, हम लोग हर रोज़ जो अपने चारों ओर, अपने एटमॉस्फेयर के चारों ओर या स्कूल के चारों ओर कहीं भी एवरीवेयर जितने सारे वस्तुओं को देखते हैं, जो भी चीज़ हम लोग देखते हैं, एवरीथिंग, कोई भी पर्सन को देखते हैं या कोई भी प्लेस के देखते हैं, कोई भी चीज़ देखते हैं जैसे टेबल, चेयर, मेज, ये सब जो हम लोग अपनी खुली आंखों से देखते हैं, इन सभी को ही हम लोग Noun कह सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देती हूँ तो फिर बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Number one, the lion lives in the forest. इस सेंटेंस में द लायन और फॉरेस्ट ये दोनों वर्ड जो है Noun है, क्योंकि देखो जो लायन है वो किसी एनिमल के कैटेगरी में आता है, वो एनिमल है, ठीक है, और फॉरेस्ट जो है वो किसी प्लेस के कैटेगरी में आता है। तो इसी हिसाब से लायन और फॉरेस्ट जो है Noun के कैटेगरी में है। तो हम लोग इस सेंटेंस में दो ही Noun मिल रहा है, lion and the forest. The boys were in the playground. In this case also boys और इसके साथ प्लेग्राउंड जो है Noun है। समझ में ही आ रहा होगा क्योंकि बॉय जो है किसी पर्सन का है नाम और जो प्लेग्राउंड है वो एक प्लेस है। तो इससे क्लियर हो रहा है कि ये दोनों ही इस सेंटेंस में Noun है। और जैसा कि मैंने पहले डेफिनेशन में बताया था, जो यूजुअली हम लोग यूज़ कर सकते हैं याद रखने के लिए, कि कोई भी चीज़ हम लोग आंखों से देख सकते हैं उसे ही हम लोग Noun कहते हैं। तो देखो बॉय को और प्लेग्राउंड को हम लोग देख सकते हैं, His mother is peeling potatoes. इस सेंटेंस में भी मदर और पोटैटोज जो है Noun है। अब लास्ट एग्जांपल देख लो, Rahul works in Connaught Place. In this case also Rahul is the noun and Connaught Place is also a noun. कैसे, अब तो एक्सप्लेन हो ही चुका है, तुम लोग बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो पाएगा। अब Noun जो है वो टोटल फाइव टाइप्स का होता है। Proper noun, common noun, material noun, collective noun and abstract noun. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप जो Noun का कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होगा। Now I hope you enjoyed the video. See you on the next video.